दोस्तों डिस्क्रिप्शन में 1000 इंग्लिश वर्ड के पीडीएफ दिया हुआ है, जो आपको इंग्लिश बोलने और लिखने में काफ़ी मदद करेगा। तो दोस्तों, आज का वर्ड ऑफ डे है Retard. दोस्तों Retard का हिंदी मतलब होता है मंद। दोस्तों मंद का मतलब हुआ कि कोई भी चीज़ का सीखने सीखने या लर्निंग डिसेबिलिटी हो जाता है। यानी कि दोस्तों लर्निंग डिसेबिलिटी का मतलब हुआ कि कोई व्यक्ति वो जल्दी सीख नहीं पाता है, उसे ही दोस्तों Retard कहा जाता है। तो दोस्तों Retard के दो ऐसे एग्जाम्पल समझते हैं जो इस प्रकार हैं। I am not playing with him, he is a total retard. दोस्तों जिसका हिंदी मतलब होता है मैं उसके साथ नहीं खेल रहा हूँ, वो पूरी तरह से मत बुद्धि है। दोस्तों सेकेंड एग्जाम्पल इस प्रकार है, the brain damage will retard the child language development. दोस्तों जिसका हिंदी मतलब हुआ मस्तिष्क क्षति बच्चे को भाषा विकास को मदद कर देगी। तो दोस्तों आज के video को यहीं समाप्त कर लेते हैं, लेकिन आपको इंग्लिश में किसी प्रकार का प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।